अज दिपावली का त्योहार है और चार और जश्न का माहौल दिखा जा रहा है। पर बैन लगा रखा है ताकि लोगों के साथ कोई अन्होनी ना हो। हलके फुलके पठाकों के साथ दिवाली का त्योहार मना सकते हैं। तो वहीं देखा जाता है कि कई बार पठाके फोर्टोए लोग भी गायल हो जाते हैं। कई आग लगने की भी खबरे आती हैं। ऐसे घटनाओं से जल्दी निबटने के लिए दिल्ली के अगनी शमन विभाग ने पूरी तैयारी कर ली है। दिल्ली अगनी शमन सेवा के निदेशक अतुल गर्ग ने कहा कि हमने 40 जगाहों पर फायर पोस्ट लगाए हैं। अगर कहीं आग लगती है तो इससे हमारा यात्रा का समय बचता है। हमारे करीब 3000 लोग ड्यूटी पर हैं। सभी की छुटियां रत कर दी गई है। शाम 6 बजे से 12 बजे तक का समय सबसे जरूरी होता है। हमें हर साल इस समय 200 के करीब कॉल मिलते हैं। लेकिन अब धीरे धीरे लोगों में जाग रूपता आ रही है। जिससे हमें उम्मीद है कि लोग कम पठा के जलाएंगे और ऐसी घटनाओं में कमी होंगी। सुनियो। जिसको फायर पोस्ट कहते हैं वो लगाया है। मतलब हम मार्केट प्लेसे में जो कंजस्टर जा इरिया है। जो हमें पास एक्समीन से पता लग यहां फायर होती है। हमारे शाम को करीब साड़े-पाँच बेसे रात के बारा बेतर हमारे जवान विद गाड़ी और समान की संग रहेंगे। यह इसलिए किया जाता कि अगर मालीजी कोई आग लग जाती तो हमारा जो ट्रेवलिंग टाइम है वो बच जा है। रस्पोंस रहें जो बच जया है और हम इमिडेटली पहुंचें और आपको बजा सकें। आपको जैसे पता है कि हर साल की तरह इस साल भी करीब करीब तीन अजार लोग हमारे जूटी पे हैं। सबी की छुटिया जो हम रिस्ट कर देते हैं। छुट्टी बहुत स्पेशल केस में दिया आती है। किसी का डैथ हो गया है, एक्सिजेंट है, या किसी की शादी है, ऐसे कुछ, मतलब बहुत ही रेर केस में दिया आती है। तो करीब-करीब तीन अजार के लोग आसपास में हमारे पूरे जो है, ड्यूटी पे रहेंगे, छे बजए से जो शाहम का टाइम है, और बारा बेसे। यही सबसे कुरूशल टाइम होता है हमारे लिए। और आप देखिए, इसी छे गंटें के अंदर में हमें जोसर ज्या है, वो पिछले सालों के मुकाबले कम आएंगे, अला कि पिछले साल भी बैन थे, लेकिन फिर जी यह आपकी बात से मैं लगता हूं, धीरे-दीरे लोगों में जागरुकता बढ़ रही है, लोग जो अवेर हो रहे हैं, तो इसले पठाके कम बजेंगे, पिछली बार भी द इतना ही बाकी अपडेट्स के लिए बने रहे है, वर इंडिया हिंदी के साथ।